जी हाँ स्टूडेंट, आज मैं NIOS के उन सभी स्टूडेंट्स के लिए सैंपल पेपर लेकर आया हूँ। जो सैंपल पेपर मैं यहाँ पे दावा करता हूँ कि अगर आप इसे देखकर चले गए या पढ़ कर चले गए तो आपके एग्जाम में 100% अच्छे मार्क्स आने की पूरी पूरी उम्मीद है। आज जो मैं सब्जेक्ट आपके लिए लेकर आया हूँ वो सब्जेक्ट है आपका data entry operation, जिसका कोड है आपका 336। और सबसे पहले तो आपको बता दूं कि जैसे data entry operation है, इसका जो थ्योरी का एग्जाम आ रहा है वो 40 मार्क्स का आ रहा है। 40 मार्क्स का क्यों आ रहा है? क्योंकि ऑलरेडी बता चुके हैं कि इसमें 60 मार्क्स का आपका क्या होता है, PRACTICAL होता है। और टाइम आवर्स भी यहाँ पर कम हो गया, आपको 2 आवर्स ही दिया जाएगा यहाँ पर इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व आउट करने के लिए। बहुत ज़रूरी है यहाँ पर ये वाला सब्जेक्ट को समझना, क्योंकि देखिए ये सब्जेक्ट में अच्छी परसेंटेज लाने से आपका जो है अच्छा इम्प्रूवमेंट हो जाता है ओवरऑल परसेंटेज में, अगर इस सब्जेक्ट में आपके अच्छे मार्क्स आ जाते हैं। लेकिन इस सब्जेक्ट को क्योंकि ये कंप्यूटर से रिलेटेड है तो मेरे ख्याल से आपको एक बार इसका सैंपल पेपर जरूर देख लेना चाहिए कि किस तरीके से पेपर आ रहा है, और ताकि जो है आपको यहाँ पर आसानी से अच्छे मार्क्स आ सके। मैं समझता हूँ यहाँ पे टारगेट जो मैं लेकर चल रहा हूँ वो ये लेकर चल रहा हूँ कि अगर आप ये पेपर सॉल्व आउट कर लिए तो 30 से 40 के बीच में आपके मार्क्स यहाँ पर आने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैं जो बता रहा हूँ आपको, इस पूरे क्वेश्चन पेपर में जो आपको आएगा 2 घंटे का, इस पूरे क्वेश्चन पेपर में आपके जो भी क्वेश्चंस है वो पूरे हैं चौबीस, 24 क्वेश्चंस यहाँ पर होने वाले हैं और सारे क्वेश्चंस कंपलसरी हैं जो आपको करना है। हर क्वेश्चन के आगे मार्क्स दिए हुए हैं। और सेक्शन ए, अब सेक्शन ए के बारे में यहाँ पे ये बताया हुआ आपको क्या, सबसे पहले बताया हुआ कि क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 8 तक सारे एमसीक्यूज क्वेश्चन है, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, जिसमें आपका क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 7 तो 1 मार्क्स का रहेगा, यानी कि 1 1 मार्क्स के आपके जो है कितने क्वेश्चन रहेंगे, 7 क्वेश्चन रहेंगे। और जो क्वेश्चन नंबर 8 है वो आपका 2 मार्क्स का है, वो भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही, तो यानी कि आपका क्वेश्चन नंबर 1 टू 8 आपके हो जाते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद आपका जो है हम आगे बढ़ते हैं यहाँ, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अप्रोप्रिएट आपको चॉइस यहाँ पे चूज करनी है। जो भी 4 ऑप्शन आपको दिए होंगे उन सब में जो है आपका जो भी चॉइस आपको लगता है वो इंटरनल चॉइस आपको प्रोवाइड कर दी गई है, उसमें से एक चूज आपको करना है, कोई भी एक आपको अटेम्प्ट करना है। वो आप सभी को पता ही होता है कि हमको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में इस तरीके से करना होता है, है ना। अब लोग हम आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर 17 तक। अब 9 से लेकर 17 तक कितने मार्क्स के क्वेश्चन है, 2 मार्क्स के, और दोनों के सब पार्ट भी हैं दो दो, यानी कि 1 मार्क्स एक पहले पार्ट का होगा और 1 मार्क्स आपका सेकंड पार्ट का होगा। तो यानी कि 9 और 10, क्वेश्चन नंबर 10 आपके जो है कितने मार्क्स के, 2 मार्क्स के। उसके बाद बोल रहा है कि क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर 17 तक ये आपके 1 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा। Internal choice has been provided in some of these question, कई क्वेश्चंस में आपको चॉइस भी प्रोवाइड करी गई है। You have to attempt only one of these given choice in such question, उनमें से आपको एक लिखना है। Attempt these question as per the instruction given for each question, question number 11 to 17 की जैसे जैसे इंस्ट्रक्शन आपको दिया होगा वैसे ही आपको लिखना है, है ना। तो ये रहा आपका जो है 17 क्वेश्चन तक के बारे में हमने यहाँ पर जाना। उसके बाद आगे बढ़ रहा है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 टू 19 जो होंगे ना वो आपके क्या आएंगे, वो आपके आएंगे very short answer carrying 2 marks, very short questions, जिनमें हमको आंसर जो है कितना लिखना होता है, 30 टू 50 वर्ड्स का। तो यहाँ पे याद रखिए जब भी, भी 2 मार्क्स का क्वेश्चन कोई आपका आ रहा है data entry operation में तो वो आपको 30 टू 50 वर्ड्स का आंसर यहाँ पर देना होगा। उसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 20 से लेकर 23, 20 से लेकर 23 आपका आ जाता है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। अब ये कितने का हो जाता है, 3 मार्क्स का। और जब 3 मार्क्स का आपका क्वेश्चन आता है तो आपका 50 टू 80 वर्ड्स, यानी कि 50 टू 80 वर्ड्स के बीच में आपको ये आंसर लिखना है। देखिए ये बहुत ज़रूरी है जानना आपको। कई स्टूडेंट क्या करते हैं 80 से ऊपर अननेसेसरी लिख देते हैं, तो आपको ज़्यादा लिखने से भी मार्क्स नहीं मिलते हैं और 50 के नीचे लिखोगे तो वैसे भी मार्क्स कटेंगे। तो आपको ये इंस्ट्रक्शन बहुत ध्यान से पढ़ लेनी है। लेकिन अगर आप ये पहले से ही जान के जाओगे तो आपको वहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं होगा और आप पहले से ही प्रिपेयर रहोगे हमें कितने कितने मार्क्स में कितने कितने वर्ड्स का लिखना है। आगे हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पर। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 24, ये लास्ट क्वेश्चन है, long answer type question, carrying 4 marks, each answer to be range of 80 to 120 words, यानी कि 80 टू 120 वर्ड्स में सिर्फ आपको 4 मार्क्स का एक बड़ा क्वेश्चन यहाँ पर आया है। बाकी सारे क्वेश्चन आपके या तो 1 मार्क्स के हैं या 2 मार्क्स के हैं, और 3 मार्क्स के भी सिर्फ 2 ही क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं और 4 मार्क्स का एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है यहाँ पर। तो चलिए स्टूडेंट, इस पेपर को हम लोग आज सॉल्व आउट करते हैं। आंसर भी मैं आपको दिखाऊंगा, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और साथ साथ में अगर आपको इस data entry operation के ये जो सैम्पल पेपर है ये आपका NIOS बोर्ड द्वारा दिया गया है, इसके हम लोग आपको आंसर भी प्रोवाइड कर रहे हैं। तो अगर आपको आंसर वाला PDF फाइल चाहिए तो उसके लिए आप VCIC Guruji dot com पे जाकर इसको जो है डाउनलोड कर सकते हो या हमसे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हो। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे हम एक एक करके क्वेश्चन ले लेते हैं। सबसे पहला जैसे यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है, क्या क्वेश्चन बोला हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे क्वेश्चन बोला हुआ है आपको long text can be broken down into many lines within a cell, you can do this through. अब आपको चार ऑप्शन दिए हुए ए बी सी डी, तो इन चारों में से आपको आंसर लिखना है। और मैं जैसे आपको बता दूं कि मैं बता रहा था आपको कि मैं आंसर भी बताता हुआ चलूंगा, तो इसका जो आंसर है वो है ए।
यानी कि अगर हम रैप टेक्स्ट फॉर्मेट में ग्रेटर देन सेल्स जो होते हैं वो यहाँ पर long text can be broken हो जाते हैं, यहाँ पे हमारे जो है टेक्स्ट ब्रोकन हो जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर आपका रहेगा ए पार्ट, है ना। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया हुआ है, how can you update the values of formula cells in auto calculate mode of Excel is disable. तो इसका जब हम लोग आंसर देखते हैं तो इसका आंसर मिलता है आपको बी ए एफ नाइन, यानी कि अगर हम एफ नाइन करते हैं तो वहाँ पे हमको value of formula cells auto calculate mode में चला जाता है, ठीक है, डिसेबल हो जाता है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके कितने कितने मार्क्स के हैं, वन वन मार्क्स के क्वेश्चन है। तो पहले का आंसर आपका ये रहा, सेकंड का आंसर ये। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या बाद में हमसे PDF भी ले सकते हो, दोनों ऑप्शन आपके पास है। आगे बढ़ते हैं question number third, answer any one of the following, which of the following is not a valid function in M N Excel. M S Excel में इनमें से कौन सा जो है वैलिड फंक्शन नहीं है, यानी कि जिससे करने से कुछ भी नहीं होता है, तो वो आंसर आपको यहाँ पे देना है। तो उसका आंसर जो है यहाँ पर आपका आता है सी सब्ट्रैक्ट। ये वाला जो है ये आपका इनवैलिड है, कोई भी इसका फंक्शन नहीं होता है, जबकि सम से फंक्शन हो जाता है, काउंट से फंक्शन हो जाता है, काउंटर से भी फंक्शन हो जाता है, लेकिन आपका सब्ट्रैक्ट से कोई भी फंक्शन नहीं। अच्छा, यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, एक आपको इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है कि और, यानी कि है तो वन मार्क्स का ही क्वेश्चन। अब आपको या तो अगर ये नहीं आ रहा है तब आपको ये वाला करना है। आप ओवर कॉन्फिडेंस होकर दोनों क्वेश्चन मत करके आइएगा, आंसर आपको एक ही का मिलेगा। अब यहाँ पे सेकंड पार्ट बोल रहे हैं which function of the Excel checks whether the condition is true और नॉट, कि यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे कि कौन सा आपका ट्रू है और कौन सा नहीं है। तो उसके लिए जो आपका आंसर मिलता है वो है आंसर नंबर सी, इफ वाला। ये हमको बताता है कि ट्रू है या नहीं है, ठीक है ना। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ में, which is not a font style. अगर हम एक्सेल की बात करें या हमारे कंप्यूटर की बात करें तो इनमें से फॉन्ट स्टाइल कौन सा नहीं है। तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे यहाँ पर आपको अलग-अलग फॉन्ट स्टाइल दिखते हैं, लेकिन अगर हम बात करें सी वाले की तो ये स्ट्राइक थ्रू होता है। स्ट्राइक थ्रू में क्या होता है, अगर आप किसी चीज़ को स्ट्राइक थ्रू में सेलेक्ट करते हो तो उसमें वर्ड्स के ऊपर ऐसे लाइन आती है, तो ये ऑप्शन नहीं है, यानी कि यही आंसर है कि ये फॉन्ट स्टाइल नहीं है। बाकी हमारा बोल्ड भी होता है, इटैलिक भी होता है और रेगुलर भी होता है, और ये मिलने पे आपको मिलेंगे कितने, वन मार्क्स, है ना। तो यहाँ पे आप समझिए, जैसे मैं डाटा एंट्री का ये सैम्पल पेपर आपको सॉर्ट आउट करा रहा हूँ, साथ साथ में आपकी तैयारी भी हो रही है, आप पढ़ भी रहे हो, ताकि आपको जो है इसी से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन और भी आ जाए तो वो भी आप कर सकते हो। उसके बाद आपका देखिए क्वेश्चन नंबर हम फिफ्थ में आ जाते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन नंबर भी वन मार्क्स का रहेगा। ये कह रहा है कि अगर हम कंट्रोल प्लस पेज डाउन करते हैं तो ये किस यूज़ में आता है, तो हमको इस आंसर को लिखने के लिए उसका ऑप्शन ढूंढना होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी वाला है, Moving the cursor one page down, अगर आपको वन पेज डाउन में बिल्कुल ले जाना है, उसी पेज में डाउन में लेकर जाना है, तो आपको ये ऑप्शन चुनना होगा कंट्रोल प्लस पेज डाउन, और इससे भी आपको मिलेंगे कितने मार्क्स, वन मार्क्स। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो स्टूडेंट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला answer any one of the following, इनमें से एक ही आपको क्वेश्चन करना है जिसका भी आप देना चाहो, क्योंकि यहाँ पे आपको मार्क्स क्या मिल रहा है, वन मार्क्स मिल रहा है। बीच में आपको और दिया हुआ है, और दिया हुआ है, या तो आप ये वाला क्वेश्चन करिए या फिर ये वाला क्वेश्चन करिए, जो भी ऑप्शन। मैं यहाँ पे फिलहाल दोनों के आंसर आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन का बोला what type of chart is useful for comparing the parts of a whole, कि अगर आप पार्ट्स ऑफ अ होल में किस टाइप का चार्ट को यूटिलाइज करते हो, तो इसमें आंसर जो है आपका आता है ए पाई चार्ट, कि आपका जो है पाई चार्ट होता है। तो यानी कि आपको ये आंसर भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है what types of chart is useful to track the changes over the short and the long period of time. अगर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम और शॉर्ट पीरियड की बात करें तो किस टाइप का चार्ट आपको यूज करना चाहिए, तो उसका आंसर है सी वाला लाइन चार्ट, यानी कि ये आपका लाइन चार्ट रहेगा। तो यानी कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए पार्ट और सेकंड का सी पार्ट, लेकिन इन दोनों में से करना एक ही है क्योंकि मार्क्स आपको कितना मिलेगा, वन मार्क्स। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन में बोला हुआ है शॉर्टकट की फॉर रीडू। अगर हमें कोई चीज़ रीडू करनी है, एक बहुत सा कॉमन है जो सारे स्टूडेंट ज़्यादातर यूज़ करते हैं इसमें, कि अगर आपको कोई भी चीज़ जो है कॉमनली करनी है, रीडू कर देना है, तो उसके लिए आपका क्या होता है कंट्रोल वाई, कि कंट्रोल वाई आप करिए तो वो आपका रीडू हो जाता है और आपको जो है यहाँ पर वन मार्क्स मिल जाते हैं इसके पूरे के पूरे। उसके बाद स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं। अब ये एक क्वेश्चन आपको देखो, इस क्वेश्चन में क्या दिया होता है, इन क्वेश्चंस में दो चीज़ें दी होती है, एक दिया होता है एजर्शन और एक दिया होता है रीज़न। पहले तो मैं बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट को इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है कि ये किस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। तो मैं आपको बताऊं यहाँ पे क्या होता है कि एजर्शन का मतलब है कि किसी को हम बहुत ही जैसे बहुत ही बल दे के बोल रहे हैं, फोर्सफुली बोल रहे हैं कि ऐसा होता है और ऐसा होने का कारण क्या है, वो ये है। तो आपको यहाँ पे बताना होता है कि क्या जो हम बात बता रहे हैं, जो हम प्रूव कर रहे हैं वो सही है या कारण सही है, या फिर दोनों ही सही है या फिर दोनों ही गलत है, वो चीज़ें हमें यहाँ पे बतानी होती है। तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है in this question given below there are two statement marks as assertion, assertion यानी कि जो हम प्रूव कर रहे हैं, और रीजन कि उसका कारण क्या है। Choose the correct option out of the following choice given below in each question, attempt any two. आपको एनी टू करने हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर अगर हम एक बार इसे थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। इसमें हम लोग सबसे पहले ले लेते हैं आपका क्वेश्चन में एजर्शन में। अब एजर्शन में क्या बोल रहा है कि in in M S Word when the text reaches the right hand margin It automatically get shifted to the new line, कि जब वो मार्जिन तक पहुँचता है तो क्या वो अपने आप ही नेक्स्ट कर्सर के लाइन में पहुँच जाता है? तो जी हाँ, ऐसा तो होता है। और वो कह रहे हैं कि कारण क्या है, रीजन क्या है? It is the text wrap features available in the word processor, कि वर्ड प्रोसेसर में टेक्स्ट रैप का जो रीजन है वो आपको अवेलेबल है वर्ड प्रोसेसर में, रैप वाला। तो क्या ऐसा होता है? तो यहाँ पर आपका जो फर्स्ट वाला है उसका जो आंसर है वो है ए वाला, बोथ ए एंड आर, यानी कि assertion and R are true and the R is the correct explanation of A. ये जो बलपूर्वक बताया जा रहा है उसका रीजन बिल्कुल सही बताया हुआ है कि टैक्स रैप लगा होता है, इस वजह से जो है वो मार्जिन खत्म होने पे अपने आप ही नेक्स्ट लाइन पे आ जाता है। ये अगर आप करते हो तो इसमें आपको मिलेगा कितना, वन मार्क्स, क्योंकि वन मार्क्स आपको जो नेक्स्ट स्लाइड में हम दिखा रहे हैं उसका दिया होता है, तो वो भी देख लेते हैं एक बार। ये आ गया आपका सेकंड वाला। अब सेकंड वाले में यहाँ पर आपका क्या दिया हुआ है कि writer is application software, assertion में बताया जा रहा है कि राइटर आपका क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। और रीजन बोल रहा है application software is software which perform the specific task for an end user, कि जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है वो एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो परफॉर्म करता है एक स्पेशल टास्क एंड यूजर के लिए। एंड यूजर मतलब जो हम लोग यूज कर रहे हैं। तो जब हम इसका आंसर ढूँढने जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट का, तो इसका आंसर भी है हमारा ए वाला। अब ए वाले में क्या बताया जा रहा है, ए वाले में कह रहा है बोथ ए एंड आर, यानी assertion and reason are true and the reason is the correct explanation of A, यानी कि reason is the correct explanation of assertion. तो ये भी आप सॉल्व आउट करोगे तो इसमें भी आपको मिल जाएँगे कितने मार्क्स, वन मार्क्स, है ना। आगे बढ़ते हैं तो थर्ड पार्ट आ गया। अब देखो यहाँ पे ना चार दिए हुए हैं एट का, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, लेकिन आपको कोई भी दो करने हैं, तो मैं फिलहाल आपको चारों ही समझा दे रहा हूँ। अगला आपका थर्ड आ जाता है cropping means to remove unwanted areas from an image, बिल्कुल सही बात है, यही होता है क्रॉपिंग का मीनिंग। और रीजन क्या है, drawing tools are use to create the graphics like rectangle, circles etcetera. तो अब जब हम इसका आंसर ढूँढने जाते हैं क्वेश्चन नंबर एट का, तो यहाँ पर जो इसका आंसर है वो बी वाला है। अब बी वाला क्या कह रहा है, बी वाला आंसर कह रहा है both A and R are true, कि एजर्शन एंड रीजन दोनों ट्रू हैं, but R is not the correct explanation of A, लेकिन जो रीजन है ना वो करेक्ट नहीं दिया हुआ है, क्योंकि कोई और रीजन है क्रॉपिंग करते वक्त का, ये रीजन नहीं है। तो इसको भी जब आप करते हैं तो आपको कितना मार्क्स मिलेगा, वन मार्क्स मिलेगा। अगला है assertion writer is the word processing software, कि राइटर जो है वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। रीजन क्या है, style is a set of text formatting characteristics such as font size, colour and alignment. तो जब हम इसका आंसर ढूँढने जाते हैं तो इसका आंसर मिलता है आपको बी वाला।
अब बी में क्या है आंसर में, both A and R are true but R is not the correct explanation of A. तो इसमें भी करने पे आपको मिलेगा 1 marks. Question number 9, state true और फॉल्स एनी टू, दो करने हैं आपको क्योंकि 2 मार्क्स का है। मैं आपको यहाँ पर जो है सारे ही बता देता हूँ। जैसे सबसे पहला बॉल बोल रहा है एंड की moves the cursor to the beginning of a line, कि एंड की जो है कर्सर को बिगनिंग ऑफ द लाइन लेके जाता है, तो ऐसा तो होता नहीं है, तो इसका आंसर आपका है false. Backspace key delete the characters to the left of the cursor, कि जब हम बैक स्पेस करते हैं तो लेफ्ट साइड के जो कैरेक्टर्स हैं वो हट जाते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, जी हाँ वही हटते हैं, यानी कि true. Home key is use to return you to the main page और होम पेज, मेन पेज और होम पेज की होम की जब हम दबाते हैं तो वो हमें मेन पेज में या होम पेज में लेके जाता है, तो जी हाँ बिल्कुल होम पेज में लेके जाता है। क्वेश्चन नंबर हम जब फोर्थ बोलते हैं यहाँ पे नाइन्थ का fourth part, page up key is use to scroll upward through a document quickly, कि पेज अप की से स्क्रॉल हो जाता है, क्योंकि स्क्रॉल करने के दो ऑप्शन है, या तो आप अपर एरो दबाओ या पेज अप की करो तो क्विकली डॉक्यूमेंट ऊपर चला जाता है, तो जी हाँ बिल्कुल चला जाता है, ट्रू। तो इनमें से आप जब कोई भी दो जो आपको आते होंगे वो आप करोगे तो आपको 2 मार्क्स मिलेंगे, 1 1 मार्क्स का ईच रहेगा, ठीक है। Question number 10 fill in the blanks है, इसमें भी आपको क्या बोला है, कोई दो करने हैं, मैं आपको चारों बता रहा हूँ यहाँ पर। जैसे यहाँ पे सबसे पहले बोल रहा है कि शॉर्टकट की फॉर कट इज, अब आपको सोचना है कि शॉर्टकट की कट करने के लिए हम क्या करते हैं। हम अगर आपकी बात करें तो हम करते हैं control plus X, control plus X अगर आप करते हो तो आपका जो है शॉर्टकट की कट हो जाता है। और अगर वो पूछ रहा है कि शॉर्टकट की फॉर कॉपी, तो कॉपी का क्या होता है, कंट्रोल प्लस सी, यहाँ पे कंट्रोल प्लस सी कर देते हैं, है ना। उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे पूछा जा रहा है कि शॉर्टकट की फॉर पेस्ट, पेस्ट के लिए क्या करते हैं, तो पेस्ट के लिए करते हैं कंट्रोल प्लस वी, तो ये आंसर हो जाएगा। And shortcut key is for undo, कि अगर हमें कोई चीज़ अंडू करना है तो फिर उसका आंसर आ जाता है कंट्रोल प्लस जेड। तो ये आपके चारों में से जो भी आंसर आपको लगता हो वो आंसर आप यहाँ पर दे सकते हो, कोई भी दो आप अटेंड कर सकते हो, आपको मार्क्स मिलेंगे यहाँ पे कितने, 2, ठीक है। उसके बाद आइए question number 11, answer any one of the following, किसी भी एक का आंसर आपको देना है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि, अ, keys should be press to go to the top of the document. अब टॉप ऑफ द डॉक्यूमेंट हमारा क्या होता है, मतलब एक तरीके से होम होता है कि हमें जो है होम तक पहुँचना है। तो होम तक पहुँचने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे दबाना होगा कंट्रोल plus home, control plus home. तो कंट्रोल प्लस होम जब आप कर दोगे तो इसका आंसर आपको मिल जाएगा। और अगर इसी का सेकंड वाला बोल रहा है कि which key should be press to run a slide show, अगर स्लाइड शो अगर रन की बात करो तो आपको बता दूं एफ फाइव, एफ फाइव की होती है जिसे दबा के आप जो है पावर पॉइंट का स्लाइड शो यूज कर सकते हो। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन, टेंथ और आपका इलेवन। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में, ये भी वन मार्क्स का ही है। All formulas in M S Excel must be begin with the sign, कि कौन सा वो साइन होता है जिससे सारे फॉर्मूलाज शुरू होते हैं। तो अगर आपको बताऊं तो वो होता है इक्वल टू। तो इसे ऐसे लिखिएगा इक्वल और फिर साथ में उसके स्पेलिंग में भी मेंशन कर दीजिएगा इक्वल टू। तो इसे ये आपको क्या दिलाएगा, वन मार्क्स दिलाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार मैंने देखा है, बहुत बार रिपीट होते हैं ये क्वेश्चन, जितने भी मैं आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ ये रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं। और सैंपल पेपर है NIOS का तो ऑब्वियसली आपको जो है वो यहाँ पर इम्पोर्टेंट रहेगा। मैं यहाँ पर आपको समझा भी रहा हूँ, पढ़ा भी रहा हूँ और सैंपल पेपर सॉल्व आउट भी करके दिखा रहा हूँ जो हमारा एग्जाम में आने वाला है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल होती है तो हमारे चैनल को जरूर लाइक करिएगा, नया आए हो तो सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि तभी जो है इसी तरीके की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। आगे देखिए question number thirteen, M S Word. In M S Word dash help to set tab to set indicate and to change the page margin. अगर हमें पेज मार्जिन चेंज करना हो तो हमें एम एस वर्ड क्या चीज़ हमें हेल्प करेगी, तो इसका जो आंसर है वो है रूलर। जो रूलर होता है वो ऊपर जो दिया होता है हमें ऑप्शंस में, वो रूलर है हमारा आंसर। ठीक है, आप आंसर लिख भी सकते हो, मैं तभी दे रहा हूँ, जब आप ये लिखोगे तो आपको मिलेगा वन मार्क्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करते हैं, answer any one of the following. यहाँ पर दिया हुआ है what is the command to move the selected text from one place to another. अगर हमें टेक्स्ट को एक प्लेस से अनदर प्लेस में लेके जाना है तो हमें क्या करना चाहिए, तो इसका आंसर सिंपल सा है। आंसर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आंसर है cut and paste. Cut and paste करिए, यानी कि आप एक जगह से उठाइए और दूसरी जगह पे पेस्ट करिए तो आपको मिलेंगे यहाँ पे क्या, वन मार्क्स। अगर ये क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है तो आप नीचे वाला कर सकते हो, what is the command to copy selected text from one place and paste it to the another place, कि एक जगह से आप कॉपी करो और दूसरी जगह पेस्ट कर दो, इसके लिए आप क्या कमांड यूज करोगे। तो यहाँ पे सिंपल है, यहाँ पे है कॉपी एंड पेस्ट। ऊपर वाले में क्या था कट एंड पेस्ट, और नीचे वाले में क्या है कॉपी एंड पेस्ट। थोड़ा सा राइटिंग यहाँ पे जो है सही नहीं आ रहा है, पर कोई बात नहीं, आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पर जो चीज़ मैं यहाँ पे आपको समझाने जा रहा हूँ। ठीक है, उसके बाद अगर थोड़ा सा हम यहाँ पे इसको सफाई कर देते हैं ताकि जो है आपको दिखता रहे क्या क्या हो रहा है यहाँ पर साफ सुथरा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आ जाइए आप फिफ्टींथ में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में बोला है which bar is use to quick access to commonly use commands and tools. तो इसका आंसर है आपका टूल्स बार।
आप जो है टूल्स बार में है, अगर आप देखेंगे टूल बार में तो वहाँ पे आपको कॉमनली यूज्ड होता है क्विक एक्सेस के लिए, ठीक है। फिर है question number 16, which question number 16 में आ गए हम, which bar is used for the border and the pattern tab in M S Excel. कि एम एस एक्सेल में हम आ, कौन से बार को यूज करते हैं बॉर्डर और पैटर्न के लिए, तो इसके लिए जो आंसर है वो है फॉर्मेटिंग टूल बार, फॉर्मेटिंग और ऊपर वाला यही आएगा टूल बार, यानी फॉर्मेटिंग टूल बार। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर रहेगा। फिर है question number 17, the intersection of the row and the column is called a. इसे क्या बोला जाता है जो इंटरसेक्शन ऑफ रो और कॉलम को लेके जो बीच में बनता है एक्सेल में, तो जनरली हम उसे बोलते हैं सेल। तो इसका आंसर आपको रहेगा सेल। अच्छा, इसके अगर आंसर आप भूल जाओ या आप स्क्रीनशॉट नहीं ले पाओ तो आप हमसे इसकी सॉल्व PDF फाइल ले सकते हो, या हमारे जो Online Store है, मैं पहले ही बता चुका हूँ, VCIC Guruji dot com, इस पर आप जाएंगे तो आपको सॉल्व भी मिल जाएगा। क्योंकि बहुत से स्टूडेंट हैं जिनको इस तरीके से अगर बाद में याद ना रहे आंसर तो वो जाकर वहाँ से भी ले सकते हैं। अच्छा, ये हमने क्या कर दिया, ये हमने कर दिया सेक्शन ए। सेक्शन ए हमारा पूरा सॉल्व आउट हो गया। Now we are proceeding to the section B. अब सेक्शन बी में क्या हो रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर सेक्शन बी में क्वेश्चन नंबर 18 है, what is the difference between system software and application. तो यहाँ पे आपको क्या देना है, आपको आंसर बताना है difference system software and application का। तो उसके लिए जो है ये बड़ा क्वेश्चन है तो इसको मैं यहाँ पे लिख नहीं सकता हूँ, लेकिन आपको बता दूं जैसे 2 मार्क्स का यहाँ पे दिया जा रहा है तो एटलीस्ट 2 डिफरेंस आपको वहाँ पे देने होंगे। या फिर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इसके अगर आपको ये नहीं आ रहा है तो आप नीचे वाला क्वेश्चन कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर है what is computer language and its classification. Computer language क्या होता है और इसके क्लासिफिकेशन क्या क्या होते हैं, ये क्वेश्चन नंबर 18 का रहेगा 2 मार्क्स का। उसके बाद आ जाओ क्वेश्चन नंबर 19। अब यहाँ पे बोल रहा है Deepanshu was teaching basic of computer to his friend Rahul. Deepanshu पढ़ाता है राहुल को। He asked about the part unit of the CPU, और उसने सीपीयू के बारे में, पार्ट्स के बारे में पूछना शुरू करा। After stating its description help Rahul to name the part unit of the CPU, यानी कि सीपीयू के पार्ट आपको बताने हैं या यूनिट बताना है, तो वो आंसर आपको यहाँ पर देना होगा। अब आपको आंसर यहाँ पर देना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर प्रॉपरली पता होना चाहिए कि क्या चीज़ है। सबसे पहले लिख रहा है which is responsible for addition, subscription, multiplication, division, logic and comparison, कि ये जो कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है, कौन सा पार्ट बोलो या कौन सा यूनिट बोलो सीपीयू का जो ये सारे काम करता है। तो अगर हम इसका आंसर दें तो इसके लिए जो एक यूनिट बोला जाता है वो आपको बोला जाता है यहाँ पे ए एल यू।
अब ए एल यू क्या होता है? ये होता है arithmetic logic unit, arithmetic logic unit, ठीक हो गया। उसके बाद आपका आ जाइए which takes care of step by step processing of all operation inside the computer. ये अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर। तो इसका जो आंसर है वो है कंट्रोल यूनिट, यानी कि सी यू, कंट्रोल यूनिट उसे बोलते हैं, ये इसका आंसर मिलेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में बोला write the names of the input devices and output devices. दोनों के तीन तीन, यानी तीन इनपुट डिवाइस के और तीन आउटपुट डिवाइस के आप नाम यहाँ पर आपको जो बताने हैं। तो आप यहाँ पर बहुत सारे हैं, जैसे इनपुट डिवाइस में आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, कीबोर्ड है, माउस है, लाइट पेन है, माइक्रोफोन है, ट्रैक बॉल है, टच स्क्रीन है, स्कैनर है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके इनपुट डिवाइस में आती है, है ना। उसी तरीके से अगर हम बात करें किसकी, आउटपुट डिवाइस की, तो आउटपुट डिवाइस में क्या क्या आते हैं, जैसे आपका हो जाता है मॉनिटर, क्या हो जाता है मॉनिटर, फिर उसके बाद आपका क्या रहता है प्रिंटर, फिर आपका पॉइंटर, फिर आपका स्पीकर। तो ये सारे हमारे क्या हो जाते हैं, आउटपुट डिवाइस हो जाते हैं। तो इनका आंसर आप दे सकते हो, या फिर आपको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आप नीचे वाला ये वाला क्वेश्चन कर सकते हो, name any three level high level programming language. तो आपको हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में यहाँ पे लिखना है। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से हटा दूँ तो आपको यहाँ पे हाई लेवल लैंग्वेज के बारे में अगर बोले तो हाई लेवल लैंग्वेज में जैसे आता है, क्या होता है बेसिक्स, इनको ऐसी कैपिटल लेटर्स में लिखा जाता है। एक लैंग्वेज है COBOL, C O B O L. फिर एक लैंग्वेज है Fortran, F O R T R A N, ये भी एक हाई लेवल लैंग्वेज है, ठीक है। फिर एक सी लैंग्वेज है, फिर एक सी प्लस प्लस लैंग्वेज है, ये भी आपको पता होगा, है ना। तो आप इनमें से कोई भी तीन वहाँ पर लिख सकते हो और आंसर दे सकते हो, ठीक है स्टूडेंट। तो ये आप कर सकते हो, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। उसके बाद मैं आपको आगे के क्वेश्चन में ले जाता हूँ। तो हम नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा आ रहा है वो आ रहा है twenty three, write any three application of mail merge. Mail merge के तीन एप्लीकेशन आप लिखिए। तो जो मेल मर्ज के तीन एप्लीकेशंस होते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमको पता होना चाहिए, जैसे मार्केटिंग ईमेल्स ये हम करते हैं, है ना, एनवेलप्स ये करते हैं, मेलिंग लेबल्स, फिर उसके बाद newsletters, custom catalogues, from letter and more. तो आप उसमें से कोई भी कर सकते हो। बाकी जो लोग PDF लेंगे उनको तो साफ सुथरा तरीके से आंसर आपको मिल जाएगा, पता चल जाएगा किस तरीके से यहाँ पे लिखना है। और जो लोग नहीं भी ले रहे हैं तो भी मैं यहाँ पे पूरा ही करा रहा हूँ आपको। उसके बाद है question, expand the following any three. आपको कोई भी तीन को एक्सपेंड करना है, यानी कि उनका जो है पूरा पूरा उनका आंसर आपको बताना है कि क्या चीज़ होता है। तो मैं जैसे एक एक करके आपको बता देता हूँ। एफ टी पी का जो होता है वो होता है फाइल ट्रांसफ़र।
transfer protocol, protocol ये होता है F T, F T P का। फिर H T P, H T M L का होता है hyper text, hyper text markup language, markup language ये इसका रहेगा। फिर एक आता है एस एम टी पी, तो ऐसे बोलते हैं simple mail, simple mail transfer protocol, transfer protocol ये भी आपको मिल जाएगा। फिर एक रहता है पॉप, पी ओ पी जिसे हम बोलते हैं, तो इसे बोलते हैं पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, ठीक है। और एक डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ये तो मोस्ट सबको पता है, इसका, इसका मतलब होता है world wide web, world wide web है ना। तो ये आपके जो है फुल फॉर्म्स रहते हैं इनके। अच्छा, अच्छा क्या है इसमें से आपको कोई भी तीन ही करने हैं और पूरे पूरे तीन मार्क्स मिल जाएंगे। तो मैं बता रहा हूँ आप जो है ना इनके फुल फॉर्म जरूर पढ़ के जाइएगा, जरूर याद करके जाइएगा, क्योंकि ये पक्का आपके जो है एग्जाम में आएगा और थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ, अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में बोला what is a web browser, write the name of any two commonly. तो वेब ब्राउजर हमारे क्या होते हैं वो आपको बताना है। वैसे मैं एग्जांपल के तौर पे जैसे आपको बता दूं कि हमारे इंटरनेट एक्सप्लोरर जो दिखाई देता है, नेटस्केप जो दिखाई देता है, नेटस्केप नेविगेटर, फिर मोजिला फायरफॉक्स आपको दिखाई देता है या गूगल क्रोम आपको दिखाई देता है, ये सारे वेब ब्राउजर होते हैं। और साथ में पूछा है what do mean by search engine की mention any two search engine. तो सर्च इंजन में जहाँ पे हम सर्च करते हैं कोई चीज़, तो सर्च हम किस में करते हैं, जैसे आपका हो गया गूगल, गूगल हमारा सर्च इंजन है, याहू, याहू हमारा क्या है, सर्च इंजन है। फिर उसके बाद आप करो एम एस एन सर्च, ये भी सर्च इंजन है। आस्क जीव्स भी हमारा सर्च इंजन है, अल्टा विस्टा भी हमारा सर्च इंजन है और बिंग भी हमारा सर्च इंजन है। लेकिन मोस्ट पॉपुलर दो ही हैं, गूगल और याहू सर्च, है ना। कोई बात नहीं, आपको ये आंसर आता है तो ये लिखिए और नहीं भी आता है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ में एक और ऑप्शन दिया हुआ है, explain the different types of connection available to get connected to the internet. तो इसका एक प्रॉपर बड़ा आंसर है, वो हमारे पास अवेलेबल है PDF में, वो आप लिख सकते हो। तो स्टूडेंट ये था सारा एक पेपर आपका data entry operation का। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया तो कोई बात नहीं, जो लोग सीरियस हैं और जिनको इसमें पास होना है हंड्रेड परसेंट, उनके लिए ये टाइम कोई भी वेस्ट नहीं हुआ है। हाँ, उनका वेस्ट ज़रूर हो गया है जो लोग सिर्फ जो है कहीं पे सोच रहे हैं कि किसी तरीके से चीटिंग करके हम पास हो जाएं या पैसे दे के हम पास हो जाए, तो मेरा वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है ही नहीं। मेरा वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी मेहनत से बिना कोई पैसा दिए किसी को ईजिली अच्छे मार्क्स लेकर आएगा और मेरा टारगेट है थर्टी टू फोर्टी। आपने कितना टारगेट लिया है कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा और इस तरीके की वीडियोस अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और इसी तरीके के नए सैंपल पेपर के साथ में मैं आऊँगा, या आपको कौन से सैंपल पेपर का सॉल्यूशन चाहिए वो कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। तो तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।